अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, तो आप देख रहे हैं fresh gardening ip. उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं बताऊँगा कि आप anjeer के पौधे की cutting को किस तरह घर पर ग्रो कर सकते हैं, वो भी बड़ी आसानी के साथ। तो मैंने 10 इंच की ले ली है anjeer के दरख्त की टहनी, और ये आप देख सकते हैं इसके ऊपर तीन पत्ते हैं। इन तीनों पत्तों को मैं रिमूव कर दूँगा अच्छे से। ये देख सकते हैं आप, इन तीनों को मैं रिमूव कर दूँगा कैंची की मदद से। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें। तो मैंने इसके तीनों पत्ते रिमूव कर दिए, ये जैसा कि आपको दिख रहा है। अब मैं इन्हें उठा लूँगा और बाद में मैं इसकी जो ऊपर वाला ये नोड है निकल रहा है इसका नए पत्ते, इन्हें भी मैं काट दूँगा ताकि जो है हमारी ये cutting में से साइड ब्रांचेस ज़्यादा निकलें। तो ये आप देख सकते हैं मैं इसे एक इंच तक काट दूँगा, एक से दो इंच तक। तो मैंने आठ इंच की ले ली है ये cutting. और अब मैं बताऊंगा कि आप इसे किस तरह ग्रो कर सकते हैं। ये देख सकते हैं आप, आपने इतनी ही मोटी लेनी है या इससे थोड़ी ज़्यादा मोटी भी चलेगी। तो आपने एलोवेरा लेना है सिंपल और इसे इस तरह से लगा देना है एलोवेरा जेल। एलोवेरा एक रूटिंग हार्मोन होता है जो कि आपके पौधों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर आप चाहें तो आप इसे इसी तरह से लगा सकते हैं, लेकिन मैं इसे ज़्यादा जल्दी ग्रो करूँगा तो मैं इसके ऊपर लगाऊंगा रूटिंग हार्मोन। ये मैंने ऑनलाइन परचेज़ किया, ये आप देख सकते हैं रूटिंग हार्मोन। इससे जो है पौधों की रूटिंग जल्दी होती है। तो मैं इसे अपने पौधे पर अप्लाई करूँगा, ये आप देख सकते हैं। तो मैंने ले लिया अपने पौधे की ये टहनी। तो इस cutting को मैं अच्छे से इसमें लगा दूंगा इस पर, ताकि जो है ये सारा रूटिंग पाउडर जो है हमारे पौधे, हमारी cutting पर लग जाए। अगर आप चाहते हैं कि आप हिबिस्कस के पौधे को भी cutting के ज़रिए ग्रो करें तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। वैसे तो मैंने वो वीडियो डाली हुई है अपने चैनल पर, आप जाकर देख सकते हैं। तो मैंने लगा लिया रूटिंग हार्मोन, तो ये आप देख सकते हैं। और अब मैं इसे लगाऊंगा एक मिट्टी का, मैंने कप ले लिया, उसके अंदर मैंने मिट्टी भर ली है। तो मैं इसे आराम से बड़ी एहतियात से इसको मिट्टी में लगा दूंगा दो इंच तक। आठ इंच की cutting है और दो इंच मैंने इसे मिट्टी में लगा दिया है। और जो थोड़ा बहुत रह गया पाउडर, इसके ऊपर मैं पानी डाल दूँगा, ये देख सकते हैं आप। और इसे मैं पानी देने के बाद किसी भी शेडी एरिया में रख दूंगा जहां पर जो है सूरज की इनडायरेक्ट लाइट है। और एक और ख़ास बात, आप जो भी cutting लगाएं तो आप उसके ऊपर हल्दी पाउडर छिड़क दें, जिससे जो है आपकी cutting के ऊपर फंगस या कोई भी आपकी cutting ड्राई नहीं होती। तो मैं इस पर लगा दूंगा, अपनी cutting पे मैंने लगा दिया हल्दी पाउडर इसकी टॉप पर बिल्कुल। तो अब मैं इसे रख दूंगा इस शेडी एरिया में कुछ दिनों के लिए। इसी तरह gardening से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए देखते रहिए fresh gardening ip. अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।